Hello everyone this is Aryan Shah welcome to S-Orbit Institute और आज का जो हमारा टॉपिक है, वो है Maclaurin Series ठीक है? Maclaurin Series को हम पढ़ते क्यों हैं? क्योंकि किसी भी फ़ंक्शन को अगर मुझे पॉलिनॉमियल के टर्म्स में लिखना है, जैसे फॉर एग्जांपल आपने साइन एक्स का एक्सपेंशन पढ़ा होगा। साइन एक्स का एक्सपेंशन क्या होता है? X minus x की power three by factorial three plus x की power five by factorial five या कॉस एक्स का एक्सपेंशन पढ़ा होगा आपने one minus x square by factorial two plus x की power four by factorial four या आपने टेन एक्स का एक्सपेंशन पढ़ा होगा ई की पावर एक्स का पढ़ा होगा लॉग वन प्लस एक्स का पढ़ा होगा, ये सारे जो एक्सपेंशन है, ठीक है, ये कैसे आए हैं, इनकी क्या प्रूविंग है मतलब ये किस तरह से जो है डिज़ाइन किए गए हैं, या हम ऐसा भी बोल सकते हैं अपने शब्दों में कि किसी भी फ़ंक्शन को अगर मुझे पॉलिनॉमियल के टर्म्स में लिखना है तो मैं कैसे लिखूं? तो ये आइडिया Maclaurin को सबसे पहले आया था, इसीलिए इसको बोलते हैं Maclaurin Series. इन्होंने क्या सोचा कि हमारे पास कोई भी ट्रिग्नोमेट्रिक फ़ंक्शन हो, लॉग का हो, एक्सपोनेंशियल फ़ंक्शन हो, उसे मुझे कन्वर्ट करना है पॉलिनॉमियल में। तो जो इन्होंने सोचा उसे पहले लिख लिया, f x equal to a naught plus a one x plus a two x square plus dash a n x की पावर एन। समझ में आई बात? इन्होंने क्या सोचा कि एफ एक्स हमारे पास कुछ भी हो, चाहे वो ट्रिग्नोमेट्रिक हो, चाहे वो लॉगरिथमिक हो, चाहे वो एक्सपोनेंशियल हो, कोई सा भी फ़ंक्शन हो, उसे मुझे पॉलिनॉमियल में कन्वर्ट करना है। तो उन्होंने पॉलिनॉमियल के टर्म्स में ऐसा लिख लिया, जैसा उन्होंने सोचा वैसा उन्होंने जो है किताब पर या कॉपी पर लिख दिया कि मुझे ऐसा चाहिए, ऐसी उनकी रिक्वायरमेंट है, ठीक है। अब जब उनकी ऐसी रिक्वायरमेंट है तो उनको मतलब अब किससे है, इससे मतलब ये कांस्टेंट है ना, ये जो कांस्टेंट है a zero a one a two है ना, ए एन, ये जो कांस्टेंट है, अगर इन्होंने ये फाइंड कर लिया तो फिर ये किसी भी फ़ंक्शन को पॉलिनॉमियल में कन्वर्ट कर सकते हैं। अब इनकी जो रिक्वायरमेंट है वो क्या है, a zero a one a two a n find करना, ठीक है। तो इनका एक दोस्त था, वो बगल में बैठा हुआ था, उसने कहा तुम्हारी ये रिक्वायरमेंट है तो तुम एक काम करो, सबसे पहले इस पूरी इक्वेशन में x equal to zero put कर दो, ठीक है। क्यों ऐसा उसने बोला? ऐसा इसलिए बोला क्योंकि जैसे ही वो यहाँ पर x equal to zero put करेगा तो आपको दिखेगा a zero equal to f zero हो जाएगा। जैसा कि यहाँ पर लिखा हुआ है कि अगर आपको a zero चाहिए तो आप क्या करिए, x equal to zero इस वाली इक्वेशन में पुट करिए, जिससे होगा क्या, बाकी आगे के टर्म्स के पास x है जिसकी वजह से ये पूरा जीरो हो जाएगा और ये आपके पास सिंगल बचेगा a zero, और a zero equal to कितना आ जाएगा, f zero आ जाएगा। ये उसके दोस्त ने उसको रिकमेंड किया, उसको भी दिख रहा था, हाँ उसने बोला हाँ तुम्हारी एडवाइस एकदम करेक्ट है। तो यहाँ पर उसने क्या किया, x equal to zero उसने पुट कर दिया। समझ में आ गई बात। इसके बाद Maclaurin और सोचने लगा कि भाई a one कैसे निकाला जाए, फिर a two कैसे निकाला जाए। तो उसके दोस्त ने फिर से उसे रिकमेंड किया कि एक काम करो, अगर तुम्हें a one निकालना है तो तुम इस पूरी इक्वेशन को डिफरेंशिएट कर डालो।
समझ में आ रही बात आपको? अगर इस पूरी इक्वेशन को डिफरेंशिएट करेंगे तो देखो उसके दिमाग में कैसा ऐसे आ गया, क्योंकि जब इसको डिफरेंशिएट करेंगे तो इस ये टर्म पूरा जीरो हो जाएगा। इसे डिफरेंशिएट करेंगे तो ये आपको a1 report करेगा, क्योंकि a1x में a1 तो कांस्टेंट है, a1 बाहर आ गया और d by d x of x करेंगे तो कितना होता है, बच्चों बच्चों को पता है कि कितना होता है, d by d x of x one होता है, ठीक है। तो इसका मतलब क्या है कि ये आपके पास a1 बाहर आ गया और d by d x of x होने की वजह से ये आपका क्या बन गया, वन बन गया, और ये आपका यहां से क्या मिला आपको, आउटपुट a1 मिला। यहां से क्या मिलेगा, टू ए टू एक्स मिलेगा। जैसे कि यहां पर लिखा हुआ है कि डिफरेंशिएट the above equation और then put x equal to zero. तो देखो यहां पर क्या लिखा है, f dash x equal to a one plus two a two x plus three a three x square plus dash dash n into a n x की पावर एन माइनस वन। मेरे ख्याल से आपको ये वाली इक्वेशन समझ में आ गई होगी। मैंने कुछ नहीं किया है, सिंपली इस इक्वेशन को डिफरेंशिएट किया है बोथ द साइड्स, ठीक है। अब उसके बाद क्या करना है आपको, x equal to zero, x equal to zero कहां पुट करना है, इस वाली इक्वेशन में पुट करना है। क्यों ऐसा, क्यों उसके दोस्त ने रिकमेंड किया? क्योंकि उसको, उसके दोस्त को एक बात पता थी कि जैसे ही मैं यहां पर x equal to zero put करूंगा तो आगे के बाकी सारे टर्म जीरो हो जाएंगे सिवाय इसके, a1 बचेगा और यहां से आपको a1 की वैल्यू मिल जाएगी। तो a1 की वैल्यू कितनी आ गई, f डैश जीरो आ गई। कितना सिंपल है, बहुत सिंपल है। इसी तरह से आपको समझ में आ गया होगा कि अगर आपको a2 फाइंड करना है तो आपको एक और दफा इस इक्वेशन को, किस वाली इक्वेशन को, इस वाली इक्वेशन को डिफरेंशिएट करना पड़ेगा। बात समझ में आ रही है आपको? अच्छा, तो अगर आपने एक और बार इस इक्वेशन को डिफरेंशिएट किया तो ये आपका f डैश एक्स जो होगा वो f डबल डैश एक्स में कन्वर्ट हो जाएगा। इसी तरह से आपके पास ये वाला जो टर्म है वो जीरो हो जाएगा, क्योंकि कांस्टेंट का डिफरेंशिएशन कितना होता है, जीरो होता है। इसी तरह से ये आपका टू ए टू यहां से बचेगा, यहां से आपका ये टू इधर आ जाएगा तो थ्री इंटू टू यानी कि सिक्स ए थ्री और ये हो जाएगा एक्स। आपको पता है ना एक्स स्क्वायर का डिफरेंशिएशन कितना होता है, टू एक्स होता है। तो वैसे ही यहां पर टू बाहर आया तो ये सिक्स हो गया और ए थ्री इंटू एक्स हो गया। इसी तरह से आगे पूरी इक्वेशन को मैंने डिफरेंशिएट कर डाला, ठीक। अब उसके बाद यहां पर हम क्या करेंगे, वापस से x इक्वल टू जीरो इस पूरी इक्वेशन में पुट करेंगे। जैसे ही मैं x इक्वल टू जीरो इस पूरी इक्वेशन में पुट करूंगा तो यहां पर पुट करूंगा, यहां पर पुट करूंगा तो ये आगे के जितने भी टर्म्स हैं वापस से जीरो हो जाएंगे। आपको क्या मिलेगा, two a two equal to f double dash zero. इसका मतलब यह है कि ए टू इक्वल टू मिला f double dash zero divided by two. मेरे ख्याल से आपको यहां तक कोई दिक्कत नहीं होगी, ठीक है। और अगर कोई दिक्कत हो रही है तो आप प्लीज कमेंट बॉक्स में जाइए, मुझे बताइए कि आपको कहां किस किस पॉइंट पर दिक्कत हो रही है, कैलकुलेशन में दिक्कत हो रही है तो मैं उसको और देर, थोड़ा स्लो करूंगा, ठीक है। जैसा भी आपको समझ में आ रहा है या नहीं आ रहा है वैसा आप कमेंट बॉक्स में जाके मुझे बताइए प्लीज, ठीक है, कि कैसा आपको अच्छा लग रहा है कि आ, कुछ और इंप्रूवमेंट की जरूरत है, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। फॉर ए थ्री, Follow the above steps once again. यहां पर मैंने क्या बोला कि f triple dash x equal to कितना, मतलब, मतलब क्या किया, इस पूरी इक्वेशन को, इस पूरी इक्वेशन को एक बार और डिफरेंशिएट कर डाला, ठीक है। जैसे ही मैं इस पूरी इक्वेशन को एक और बार डिफरेंशिएट करूंगा तो ये f, f double dash x जो होगा वो f triple dash x में कन्वर्ट हो जाएगा। इसी तरह से आपके पास ये वाला टर्म वापस से कांस्टेंट है, जीरो हो जाएगा। यहां से आपको मिलेगा सिक्स ए थ्री, यहां से आपको मिलेगा ट्वेंटी फोर। मेरी, मेरे ख्याल से आपको समझ में आ गया होगा कि एक्स स्क्वायर का मतलब होता है, एक्स स्क्वायर का मतलब होता है टू एक्स, यानी कि यहां पर आपका हो जाएगा twenty four A four x, ठीक है। और आगे आप पूरी इक्वेशन को डिफरेंशिएट कर डालेंगे तो आपको ऐसा कुछ दिखने लगेगा, ठीक है, जैसा कि बोर्ड पे लिखा हुआ है। और फिर से हमने क्या करना है, x equal to zero इस पूरी इक्वेशन में पुट करना है। आपको लॉजिक और रीजन दोनों समझ में आ गया होगा, क्योंकि जब मैं वापस से यहां पर x equal to zero put करूंगा तो केवल ये बचेगा और बाकी सारे टर्म्स आगे के जीरो हो जाएंगे, क्योंकि सबके पास x है, सही है। तो सबके पास x होने की वजह से हम क्या करेंगे, बाकी सारे टर्म्स जीरो हो जाएंगे, ठीक है। तो यहां पे आपके क्या, आपके पास क्या बचेगा, six A three equal to f triple dash x, यानी कि ए थ्री इक्वल टू कितना होगा, f triple dash zero divided by six, ठीक है। मेरे ख्याल से आपको ये सारी वैल्यूज निकालते आ गई होंगी, जहां पर मैंने ए जीरो निकाल लिया है, ए वन निकाल लिया है, ए टू निकाल लिया है और ए थ्री निकाल लिया है। और ऐसे ही, मतलब ऐसे मैं बोल सकता हूं सिमिलरली ए फोर भी निकाल लूंगा, ठीक है। लेकिन अब मैं ऐसा कब तक करूंगा, ऐसा कब तक करूंगा, ए फोर फिर वापस से डिफरेंशिएट करना पड़ेगा, तो मुझे एक पैटर्न यहां पर, अ, खोजना पड़ेगा, सर्च करना पड़ेगा कि कहीं कोई पैटर्न तो नहीं बना रहा, और ऑब्वियसली कोई ना कोई पैटर्न बना, बनाएगा ही, बनाएगा ही, क्योंकि यहां पर अगर हम ऐसे ही करते रहे तो हमें बार-बार डिफरेंशिएट करना पड़ेगा, और ऐसा तो बार-बार होगा ही नहीं, क्योंकि हमें कोई ना कोई पैटर्न मिल जाएगा। देखिए समझिए ध्यान से, यहां पर ए जीरो कितना है, एफ जीरो, यहां पर ए वन कितना है, एफ डैश जीरो है, ए टू कितना है, f double dash zero divide by two है, और ए थ्री कितना है, f triple dash zero divided by six है। आपको पता है कि, अ, टू फैक्टोरियल जो होता है वो टू होता है और थ्री फैक्टोरियल जो होता है वो सिक्स होता है, ठीक है। आपको पता होना चाहिए टू फैक्टोरियल जो होता है वो टू होता है और थ्री फैक्टोरियल जो होता है वो सिक्स होता है, ठीक है। अब मैं अगर किसी को ये बात पता नहीं है तो आप इतनी बात समझिए सिर्फ फैक्टोरियल के रिस्पेक्ट में कि अगर कहीं पर फैक्टोरियल एन लिखा हुआ है तो सबसे पहली बात क्या है फैक्टोरियल के रिस्पेक्ट में जो बात बता सकता हूं मैं वो यहां पर इतनी है, सिर्फ दो बातें आपको ध्यान रखनी है। पहली बात क्या है कि किसी भी नेगेटिव नंबर या किसी भी फ्रैक्शन वाले नंबर का फैक्टोरियल डिफाइंड नहीं होता है, ठीक है। पहली बात क्या है कि किसी भी नेगेटिव नंबर या किसी भी फ्रैक्शन वाले नंबर का फैक्टोरियल डिफाइंड नहीं होता है, यानी कि अगर आपसे बोला जाए कि 1.2 का फैक्टोरियल बताओ तो आप कहोगे सर डिफाइंड नहीं होता है। अगर आपसे कहा जाए माइनस वन का फैक्टोरियल बताइए तो आप कहोगे सर डिफाइंड नहीं होता है। अगर आपसे कहा जाए जीरो का फैक्टोरियल बताइए तो आप कहोगे हाँ सर जीरो का फैक्टोरियल डिफाइंड होता है।
मैंने आपसे क्या कहा है कि नेगेटिव नंबर नेगेटिव जीरो नहीं होता है, और कोई भी फ्रैक्शन वाला नंबर फ्रैक्शन वाला नंबर भी जीरो नहीं होता है। इसका मतलब जीरो का फैक्टोरियल डिफाइंड होगा ना, या फिर मैं ऐसा बोल सकता हूं कि जो भी आपके पास होल नंबर होते हैं, ठीक है, जो भी आपके पास होल नंबर होते हैं उन सभी नंबर्स का फैक्टोरियल डिवाइड, अ, डिफाइंड होता है। जैसे कि जीरो फैक्टोरियल होगा, वन फैक्टोरियल होगा, टू फैक्टोरियल होगा, ये सारे के सारे नंबर्स डिफाइंड होंगे, ठीक है। मेरी बात समझ में आ गई होगी आपको। तो पहली बात क्या है कि n जो है वो कोई भी नेगेटिव नंबर नहीं हो सकता, कोई भी फ्रैक्शन वाला नंबर नहीं हो सकता। यानी कि मैं यहां पर चुपचाप ऐसे लिख सकता हूं कि n जो है वो बिलोंग्स टू होल नंबर होगा, यानी कि पहला जीरो फैक्टोरियल होगा, फिर उसके बाद वन फैक्टोरियल होगा, फिर उसके बाद टू फैक्टोरियल होगा, फिर उसके बाद थ्री फैक्टोरियल होगा, और फिर उसके बाद फोर फैक्टोरियल होगा, और ऐसे ही कहानी आगे बढ़ती चली जाएगी। जब तक आप होल नंबर यहां पर पुट करते जाएंगे तब तक फैक्टोरियल आपको कोई ना कोई आउटपुट रिपोर्ट करता जाएगा। यहां तक क्लियर है? पहली बात थी ये, ठीक है। अब दूसरी बात समझिए फैक्टोरियल के रिस्पेक्ट में। दूसरी बात क्या है जो इंपॉर्टेंट है वो ये है कि फैक्टोरियल की अपनी एक प्रॉपर्टी होती है, ठीक है। और वो प्रॉपर्टी क्या होती है कि अगर मैं फैक्टोरियल टू लिखता हूं, फॉर एग्जांपल फैक्टोरियल टू लिखता हूं, तो फैक्टोरियल क्या बोलता है कि मेरे से तुम एक नंबर बाहर भेज सकते हो, लेकिन शर्त यह है कि अंदर एक नंबर कम हो जाएगा। फिर समझ में आई बात आपको? तो आप क्या करोगे, टू को बाहर फेंकोगे तो ये आपका टू हो गया इन टू, और अंदर कितना बचेगा फिर वन फैक्टोरियल बचेगा, है ना। फैक्टोरियल के दो साइन होते हैं, या तो ऐसा पूर्ण विराम वाला साइन होगा और या तो ये एल बना के ऐसा बनाएगा। तो ये दो साइन होते हैं फैक्टोरियल के, ठीक है। मैं चाहे तो ये यूज करूं, चाहे तो ये यूज करूं, लेकिन ध्यान रखना अगर आपको ये वाला साइन यूज करना है तो नंबर के बाद लगाना है, और अगर आपको ये वाला साइन यूज करना है तो नंबर के पहले लगाना है। तभी मैंने एक ही इक्वेशन में दोनों चीजें यूज करके आपको दिखा दी है, ठीक है। नंबर के पहले तो एल वाला साइन बनाना है और नंबर के बाद तो पूर्ण विराम वाला साइन बनाना है, ठीक है। तो ये दो फैक्टोरियल के साइंस होते हैं जिनसे हम फैक्टोरियल को रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है। मेरे ख्याल से आपको यहां तक क्लियर होगा। अब आगे चलते हैं। फैक्टोरियल टू जो है उसमें से प्रॉपर्टी क्या बताई आपको? प्रॉपर्टी ये है कि टू आप बाहर फेंक सकते हैं और अंदर फैक्टोरियल के एक नंबर कम हो जाएगा, ठीक है। अब तीसरी बात जो इंपॉर्टेंट है, बस फैक्ट है ऐसा समझो, इंपॉर्टेंट बातें कितनी है, सिर्फ दो ही है। अब इसके बाद जो है वो फैक्ट है, वो आपको याद रखना है, याद रखना है मतलब फैक्ट है वो, ठीक है। याद रखना आपको क्या कि जीरो फैक्टोरियल हो या वन फैक्टोरियल हो, इसका आंसर वन होता है। जीरो फैक्टोरियल हो या वन फैक्टोरियल हो, इसका आंसर वन होता है। तो बताओ इसका आंसर कितना होगा, टू इंटू वन, यानी कि वन फैक्टोरियल तो हमें पता चल गया ना, वन होता है, ठीक है। इसका मतलब टू इंटू वन कितना, टू, यानी कि टू को हम टू फैक्टोरियल लिख सकते हैं। इसीलिए मैंने आपसे बोला कि ए टू जो होगा वो F double dash zero divide by factorial two होगा।
Are you getting my point? यहां तक क्लियर है? इसी तरह से अगर आपको ये बात समझ में आती है तो मेरे ख्याल से आपको ये भी बात समझ में आ गई होगी कि फैक्टोरियल थ्री आप निकाल सकते हैं बहुत ईजिली, ठीक है। यहां पर क्या करना पड़ेगा, थ्री को बाहर फेंकना पड़ेगा, तो थ्री आपका बाहर आ गया और अंदर कितना हो गया, फैक्टोरियल टू हो गया, ठीक है। नंबर के बाहर अगर कोई साइन लगाना है पहले तो आपको एल वाला साइन लगाना चाहिए, तो ये हो गया आपके पास थ्री इंटू फैक्टोरियल टू। इसके बाद वापस से टू बाहर आ जाएगा, तो ये आपके पास हो जाएगा थ्री इंटू टू और ये हो जाएगा फैक्टोरियल वन, ठीक है। तो थ्री इंटू टू मतलब सिक्स और फैक्टोरियल वन कितना होता है, वन होता है। तो आप ऐसा लिख सकते हैं three into two into one, यानी कि इसको लिख सकते हैं सिक्स, यानी कि आप यहां पर जो आपका लिखा है ए थ्री वो लिखा है F triple dash zero divide by six, तो मैं इसको लिख सकता हूं F triple dash zero divided by factorial three, क्योंकि अभी आपने देखा कि फैक्टोरियल थ्री जो होता है वो कितना होता है, सिक्स होता है। मेरी बात समझ में आ रही है आपको? तो अब जैसे ही आपने ये चीज समझ ली कि, अ, सिक्स जो होता है वो फैक्टोरियल थ्री होता है, टू जो होता है वो फैक्टोरियल टू होता है, ठीक है, और, अ, वन जो होता है वो फैक्टोरियल वन होता है। तो आप देखिए यहां पर एक पैटर्न आपको बनता हुआ दिख रहा है। अगर आपको ए टू निकालना है तो जितनी बार आपको डिफरेंशिएट करना है उतने ही फैक्टोरियल से डिवाइड करना है। इसी तरह से अगर आपको ए थ्री निकालना है तो जितनी बार आपको डिवाइड करना है, मतलब यहां पर जो नंबर लिखा होगा उतनी बार आपको डिवाइड करना है, और जितनी बार आपको डिवाइड करना है उतने ही फैक्टोरियल से डिवाइड करना है। मेरी बात समझ में आ रही है? तो बताओ ए फोर कितना होगा? ए फोर होगा एफ फोर्थ डेरिवेटिव डैश, समझ में आ रहा है, फोर्थ डेरिवेटिव ऑफ जीरो। जैसे यहां पर एफ ट्रिपल डैश जीरो लिखा है, ठीक है, तो वहां पर मैं क्या बोलूंगा, F fourth derivative of zero divided by नीचे कितना लिखूंगा, फैक्टोरियल फोर, और फैक्टोरियल फोर कितना होगा? अब आपको समझ में आ चुका होगा कि अगर मुझे सर फैक्टोरियल फोर निकालना है तो मैं सिंपली अब ऐसे याद रखूंगा कि four into three into two into one यानी कि ट्वेंटी फोर। क्यों? क्योंकि अभी आपने ये चीज समझी ना, देखो फैक्टोरियल थ्री मतलब कितना आया लास्ट में, three into two into one. तो पैटर्न पकड़ो ना कि फैक्टोरियल थ्री अगर three into two into one आया है तो इसका मतलब फैक्टोरियल फोर क्या आएगा, फैक्टोरियल फोर आएगा four into three into two into one. Factorial five क्या आएगा, five into four into three into two into one. मेरे ख्याल से आपको क्लियर होगा कि फैक्टोरियल फोर ट्वेंटी फोर होगा और फैक्टोरियल फाइव आपका वन ट्वेंटी होगा। यहां तक आपको याद भी होना चाहिए और मैंने आपको, अ, सिंपली बता भी दिया कि कैसे कैसे आप यहां तक पहुंच सकते हैं, ठीक है। और मेरे ख्याल से बहुत ज्यादा टफ नहीं है, आपको समझ में आ गया होगा। अब आगे चलते हैं, ठीक है। तो यहां से आपके पास एक Mac-, Maclaurin Series जहां से आपने A zero, A one, A two, A N सब ढूंढ लिया है, वो वापस यहां पर पुट कर दिया। तो मैक्लॉरिन का काम खत्म हो गया, उसके दोस्त का भी खत्म हो गया, और फाइनली हमारे पास एक एक स्टार वाली इक्वेशन मिल गई हमें, जिसको हम बोलते हैं Maclaurin Series, जिसकी मदद से हम किसी भी ट्रिग्नोमेट्रिक, एल्जेब्रिक या सॉरी एल्जेब्रिक नहीं, ट्रिग्नोमेट्रिक, एक्सपोनेंशियल, लॉगरिथमिक या कोई भी अदर फंक्शन हो जिसको हम पॉलिनोमियल में कन्वर्ट करना चाहते हैं तो हम बहुत इजीली कर सकते हैं इस सीरीज का यूज करके। तो अब आज से आपको, अ, अगर आपको याद नहीं होता है, एक्सपेंशन याद करने में दिक्कत आती है, जैसे कि मुझे दिक्कत आती है, ठीक है, क्योंकि मैं मैथ्स वाला बंदा हूं, बायो वाला नहीं हूं, तो मुझे याद करने में थोड़ी दिक्कत आती है। तो ऐसे मेरे जैसे बहुत सारे, अ, स्टूडेंट्स होंगे जिन्हें याद करने में प्रॉब्लम होती होगी, तो आप क्या कर सकते हैं, इस सीरीज को पकड़ सकते हैं, ठीक है। इस सीरीज के माध्यम से आपको किसी भी ट्रिग्नोमेट्रिक फ़ंक्शन हो, चाहे एक्सपोनेंशियल फ़ंक्शन हो आ, कोई भी फ़ंक्शन हो, उसको अगर एक्सपोनेंशियल में कन्वर्ट करना है या एक्सपेंशंस याद नहीं होते हैं तो निकालना है तो आप निकाल सकते हैं आसानी से, ठीक है? देखिए कैसे मैं आपको एग्जांपल दिखाता हूँ। जैसे कि फॉर एग्जांपल आपके पास f x equal to sine x है, ठीक है? जैसा कि आपको याद भी होगा कुछ बच्चों को कि एफ़ एक्स इक्वल टू अगर साइन एक्स है तो साइन एक्स का जो एक्सपेंशन होता है वो x minus x की power three by factorial three होता है प्लस एक्स की power five by factorial five और plus dash up to infinity ऐसा होता है, ठीक है? तो अब देखो यहाँ पर हमारे पास क्या f x equal to sine x मुझे पता है कि जो Maclaurin Series है वो क्या कहती है f x equal to f zero plus f dash zero into x plus f double dash zero into x square by factorial two plus f triple dash zero x cube by factorial three और ऐसे चलता जाएगा। ठीक है? तो आपने क्या किया? सबसे पहले तो आपने एफ़ एक्स इक्वल टू अगर साइन एक्स था तो आपने सबसे पहले एफ़ ज़ीरो निकाला क्योंकि यहाँ पर आपको एफ़ ज़ीरो की रिक्वायरमेंट है। सबसे पहला रिक्वायरमेंट क्या है? एफ़ ज़ीरो तो आपने क्या किया? सिंपली यहाँ पर x equal to zero put किया तो एफ़ ज़ीरो निकल आएगा। एफ़ ज़ीरो कितना होगा? साइन ज़ीरो साइन ज़ीरो मतलब ज़ीरो ठीक हो? आपको लग रहा होगा कि ये सब तो इतना बोर्ड पे इतना बहुत सारा लिखा हो तब सर हम यहाँ पर पहुँचेंगे। अगर आपका कैलकुलेशन फास्ट है मेरे भाई, ठीक है तो आप दिमाग में ही सब कुछ कर सकते हैं, आपको कुछ भी याद मतलब कुछ भी जो है करने की ज़रूरत नहीं, बस कैलकुलेशन आपकी फास्ट होनी चाहिए, ठीक है। नहीं भी है तो आप थोड़ा थोड़ा लिख के भी कर सकते हैं और ज़्यादा लिखने की ज़रूरत नहीं है तो बोर्ड पे बहुत सारा लिखा हुआ आपको समझाने के लिए, ठीक है। देखिए समझिए, यहाँ पर आपने क्या किया, एफ़ डैश एक्स निकाला, क्यों निकाला? क्योंकि आपको एफ़ डैश ज़ीरो की रिक्वायरमेंट है। तो आपने क्या किया, एफ़ डैश एक्स निकाला इक्वल टू कितना, कॉस एक्स, यानी कि एफ़ डैश ज़ीरो जो होगा वो कितना होगा, कॉस ज़ीरो, कॉस ज़ीरो कितना होता है, वन होता है। मेरे ख्याल से आपको ये क्लियर है, कॉस ज़ीरो कितना होता है, वन होता है। तो एफ़ डैश ज़ीरो कितना आ गया, वन आ गया। इसी तरह से एफ़ डबल डैश एक्स निकाला, यहाँ पर चल रहा है सारे डैश वाले, तो f dash x cos x था, तो एफ़ डबल डैश एक्स कितना होगा, माइनस साइन एक्स होगा। आपको पता है d by d x of cos x करेंगे तो माइनस साइन एक्स आता है, d by d x cos x तो होता है माइनस साइन एक्स और d by d x sine x होता है कॉस एक्स, ठीक है। तो d by d x of cos x किया तो माइनस साइन एक्स आ गया। वापस से यहाँ पर एफ़ डबल डैश ज़ीरो करेंगे तो माइनस साइन ज़ीरो होगा, माइनस साइन ज़ीरो का मतलब हो गया ज़ीरो, क्लियर। यहाँ पर आते हैं एफ़ ट्रिपल डैश एक्स का मतलब हो गया ये वाला माइनस तो बाहर रहेगा और d by d x of sine x जो होगा वो कॉस एक्स होगा, तो आपके पास एफ़ ट्रिपल डैश एक्स जो होगा वो माइनस कॉस एक्स हो जाएगा। माइनस कॉस एक्स का मतलब हो गया एफ़ ट्रिपल डैश ज़ीरो निकाला जा सकता है, मतलब minus cos zero equal to कितना, minus one. Are you getting? इसी तरह से आपने फोर्थ डेरिवेटिव निकाल लिया, फोर्थ डेरिवेटिव डैश करके जीरो निकाला तो यहाँ पर sine zero equal to zero आ गया। इसी तरह से आपने फिफ्थ डेरिवेटिव निकाला कॉस एक्स और यहाँ से आपका f fifth dash zero और इक्वल टू कितना, कॉस ज़ीरो इक्वल टू कितना हो गया, वन। मेरे ख्याल से आपको यहाँ तक क्लियर है। तो ये आपने सारे के सारे जो भी आपको रिक्वायरमेंट थी वो सब आपने यहाँ पर पहले निकाल लिया। अब उसके बताइए एफ़ ज़ीरो कितना है, ज़ीरो, तो यहाँ पर मैंने क्या रख दिया, zero. Sine x equal to f zero के प्लेस पर क्या रख दिया, ज़ीरो रख दिया, ये आपका एफ़ ज़ीरो हो गया। प्लस इसी तरह से एफ़ डैश ज़ीरो देखा यहाँ से कितना है, वन है, तो वन इंटू एक्स कर लिया। प्लस फिर इसी तरह से यहाँ पर f f double dash zero देखा कितना है, ज़ीरो है, तो zero into x square divide by कितना, फैक्टोरियल टू कर लिया। प्लस यहाँ पर आ जाइए f triple dash zero, f triple dash zero का मतलब हो गया माइनस वन, तो यहाँ पर minus one into x cube by factorial three कर लिया। इसी तरह से ये आपका हो जाएगा एफ फोर्थ डैश जीरो और एक्स की power four by factorial four. तो यहाँ पर देखो एफ फोर्थ डैश जीरो कितना है, जीरो है, तो यहाँ पर आपका कितना हो जाएगा जीरो इंटू एक्स की power four by factorial four plus यहाँ पर आपका वन इंटू एक्स की power five by factorial five, क्योंकि यहाँ पर एफ फिफ्थ डैश जीरो कितना है, वन है, तो यहाँ पर मैंने ऐसा पुट कर दिया। अब इसको आप सिंप्लीफाई कर लेंगे। सिंप्लीफाई करने का मतलब यह है कि जो अननेसेसरी चीजें लिखी हुई हैं उसको उड़ा देंगे। जैसे कि यहाँ पर जीरो लिखा है तो जीरो प्लस लिखो, चाहे जीरो को हटा दो, बात तो एक ही है। तो यहाँ पर हमने क्या किया, sine x equal to x ये वाला और माइनस का x cube by factorial three ये दिख गया, एक्स की power five by factorial five ये दिख गया, और ऐसे ही हम लोग डिफरेंशिएट करते जाएंगे, पता नहीं कब तक करेंगे, तो plus infinity plus minus sorry plus dash up to infinity, यहां पर ऐसा लिख देते हैं। तो इस तरह से ये आपका एक्सपेंशन निकल आता है। आसान है, अगर किसी को याद करने में दिक्कत होती है, ठीक है, तो आपको ऐसा भी ध्यान रखना है, लेकिन मेरा सजेशन यह है कि आपको याद भी होना चाहिए और आपको समझ में भी आना चाहिए कि कैसे आया है, ठीक है, दोनों चीजें अपने लिए इंपॉर्टेंट है, ठीक है। I think मेरे ख्याल से आपको इस video से बहुत हेल्प मिली होगी थोड़ी बहुत, ठीक है। तो आप जो है कमेंट बॉक्स में जाके मुझे रिपोर्ट करिएगा कि आपको अच्छा लगा video या कुछ और इसमें जो है इंक्लूड करने की जरूरत है, ठीक है। मिलते हैं अगले video में। Till then this is Aryan Shah signing off.